हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 के पेपर को डिस्कस करने जा रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं, दिसंबर 2023 का एग्जाम चल रहा है। आज आपका 7 दिसंबर था और आज आपका पहला एग्जाम भी हुआ MHI-01 का। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में इस क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करते हैं। किस तरह का क्वेश्चन आया हुआ था, क्या पैटर्न था क्वेश्चन का, क्या पूछा गया और किस तरीके से हम आंसर लिख सकते थे, कैसे एक्सप्लेन करना था, इसको हम डिटेल में चर्चा करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम क्वेश्चन पेपर को देखें तो 3 घंटे का टाइम मिलता है सॉल्व करने के लिए। 2 नंबर का टोटल पेपर होता है आपका, 100 नंबर के अंदर में से ही आपको नंबर मिलने वाले हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ हमेशा हर क्वेश्चन के पेपर के अंदर में आपको देखना है वर्ड लिमिट। एक क्वेश्चन को सॉल्व करने हैं आपको 500 वर्ड के अंदर में ही। अगर आप वर्ड लिमिट को फॉलो करके आंसर लिखते हो तभी आपको प्रॉपर नंबर मिलने वाला है। अगर आपका क्वेश्चन टिप्पणी बेस है जिसमें आपको टिप्पणी लिखना है तो वो आपका 250 वर्ड के अंदर में लिखना है, 10 नंबर का क्वेश्चन होता है। अगर 20 नंबर का क्वेश्चन है तो 500 वर्ड के अंदर में ही आपको खत्म करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना। सबसे पहले अगर हम अपने पहले क्वेश्चन को देखें तो ये आपका पहला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, प्राचीनतम काल से नवपाषाण युग तक औजारों के विकास का विस्तृत विवरण दीजिए। देखो इजी क्वेश्चन है और पहला चैप्टर से ही लिया गया है। अगर आप पहला यूनिट, पहला ब्लॉक देखोगे, जो मैंने आज सुबह वीडियो भी बनाया था जिसके अंदर मैंने बताया था पहले ब्लॉक को पढ़ना जरूरी है क्योंकि उसमें से क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि किस तरह से औजारों के अंदर में परिवर्तन हुआ, और ऐसा था नहीं कि एक दिन में परिवर्तन हो गया कि रात में बनाया था अलग, सुबह बनाया तो अलग, ऐसा तो था नहीं। एक लंबा समय परिवर्तन रहा होगा। तो प्राचीनतम काल जो आरंभिक काल था ना, वहां से लेकर नवपाषाण, जहां से धीरे धीरे चीजें बदलने लगी। नव मतलब होता है नया, पाषाण मतलब पत्थर, ठीक है, नए पत्थरों के युग तक में किस तरह का परिवर्तन हुआ औजारों के अंदर में, ये आपको बताना है। यहाँ पे प्राचीनतम काल कह लो, पाषाण काल कह लो, पूरा पाषाण काल कह लो, कुछ भी यहाँ पे बोल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे प्राचीनतम काल के तौर पे बोला गया है। ये जो वर्ड्स होते हैं ना, जो वर्ड गेम होता है, ये कंफ्यूज करने के लिए दिया जाता है स्टूडेंट्स को। अगर आप सही तरीके से नहीं पढ़ रहे हो और आपका जो मानसिक सोच है ना विकसित नहीं हुआ है MA History को लेकर, ठीक है, आपका लेवल इंक्रीज नहीं हुआ है कि आप MA History के स्टूडेंट हो, तब आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा इन चीज़ों को लेकर, क्योंकि यहाँ पे जो नए नए वर्ड यूज़ किए जाते हैं ना, सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए ही किए जाते हैं। अब देखते हैं यहाँ पे किस तरह से औजारों का यहाँ पे डिटेल लिखोगे। तो यहाँ पे मैंने स्टार्टिंग में आपको कई बार, हजारों बार बताया है कि जो आरंभिक मानव थे उनके पास पूरा पाषाण औजार हुआ करते थे। पूरा पाषाण क्या होता है? पूरा मतलब पुराने, पाषाण मतलब पत्थर के, पुराने पत्थरों के औजार हमें प्राप्त हुए हैं, ठीक है। जो साक्ष्य अगर आप देखोगे पुराने पत्थरों के औजार मिले हैं, जो बहुत बड़े होते थे, अगर आप आकार में देखोगे ना बड़े होते थे, उतने धारदार नहीं होते थे, ठीक है, उनको कैरी करना ईजी नहीं होता था, और जिसके कारण से शिकार करने का जो रेटिंग भी देखोगे ना तो बड़े जानवरों का शिकार नहीं कर पाते थे। इसका मेन रीजन क्या होता था कि अगर उस धारदार औजार नहीं है तो आप कहाँ पे लेकर जाओगे, किसको मारोगे, और हल्के औजार नहीं कितना दूर आप कैरी कर सकते हो, ठीक है, फेंक के नहीं मार सकते। अगर आप बड़े जानवर के पास में, शिकारी जानवर के पास में अगर फेंक के मारने जाओगे, ठीक है, तो उसके लिए आपको कैरी करने के लिए हिम्मत होनी चाहिए ना कि उसको उठा के लेके जा रहे हो, अगर उसके पास जाओगे तो, तो मार देगा आपको। तो इसके कारण से वो छोटे जानवरों का आरंभिक काल में शिकार करते थे, ये मैंने आपको कई बार बताया।
समय के साथ में इसमें परिवर्तन होता है। परिवर्तन होने के साथ में क्या होता है कि जो औजार बनती हैं वो फलक वाले औजार आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। फलक वाले औजार क्या होता है कि जिसके अंदर में ना इस तरह का शेप होता है और पूरा धारदार होता है, उसको पकड़ना, होल्ड करना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है। और वो होल्ड करके ना चाहे चमड़ा छीलने का कार्य करें या फिर उसको मारने का कार्य करें, और हड्डियों का यूज़ करके धीरे धीरे औजार बनाया जाने लगा। अलग अलग तरीके से फलकदार औजार, हड्डियों का यूज़ करके औजार, तो अलग अलग तरीके से औजारों के अंदर में इंप्लीमेंट किया गया, विकास हुआ, तो एक अलग तरीके का विकास चयन आपको देखने के लिए मिलेगा। और जैसे जैसे औजारों के अंदर में परिवर्तन हुआ ना, औजारों के अंदर में विकास हुआ, तो मानव के रहन सहन, जीवन व्यापन के पद्धति के अंदर में भी आपको परिवर्तन देखने के लिए मिलेगा। कैसे? अब मान लो पहले सिंपल औजार यूज कर रहा था, उसमें धार नहीं था, तो वहां पे शिकार करना पॉसिबल नहीं था, भैया छोटे जानवरों का शिकार करता था, ज्यादा लोग थे फिर भी कम खाते थे। अब यहाँ पे क्या हुआ, औजारों के अंदर में परिवर्तन हुआ, औजार बहुत ज्यादा शार्प बन गए, धारदार बन गए। अब एक जानवर को मार रहा है, चार जानवर अपने आप मर रहे हैं, तो अब उनके पास खाना ज्यादा हो गया, अच्छे से खा रहे हैं। एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं आपको, दिल पे नहीं लेके चलना है कि यार ज्यादा खा रहे हैं, वेस्ट कर रहे हैं, एक एग्जाम्पल, ठीक है। तो उस तरीके से औजारों का यहाँ पे इंपॉर्टेंस बढ़ता चला गया। समय के साथ में इसमें परिवर्तन देखा जाता है। कांस्य युग की शुरुआत होती है तो नया चीज इसमें डाला जाता है, ठीक है। धातु का उपयोग किया जाने लगा औजार बनाने में, जिससे और ज्यादा मजबूत होते चले जाते हैं। जानवरों का यूज किया जाता है, जानवरों की हड्डियों का उपयोग किया जाता है औजार बनाने के लिए। तो इस तरीके से औजारों के अंदर में परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। तो आप यहाँ पे बता सकते हो। आपका ब्लॉक फर्स्ट के अंदर में ये चैप्टर है आपको, ठीक है, नौपाषाण युग का, उसके अंदर में प्रॉपर डिटेल के अंदर में दे रखा है कि किस तरीके से औजारों के अंदर में परिवर्तन हुआ। अगर आप The E Nub को फॉलो करते हो और आपने MA History MHI-01 के लेसन की सारी वीडियोस देख रखी हैं, तो मैंने यहाँ पे चौथा लेसन करवा रखा है, जिसके अंदर में ये वाला क्वेश्चन भी मैंने करवा रखा है स्पेशली, तो आपको वहाँ मिल जाएगा। अदरवाइज अगर आपने लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस देखी हो, इंपॉर्टेंट टॉपिक की वीडियोस देखी हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो देखी हो, ठीक है, लास्ट प्रीवियस के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस देख रखी हो, देख रखी हो, इवन आज जो सुबह मैंने वीडियोस डाला अगर उसको भी देखा होगा तो भी आपको ये क्वेश्चन करके आया होगा और अच्छा गया होगा आपका पेपर, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड, जहां पे बात किया जा रहा है कांस्य युग में समाजों की विशिष्ट सूच जो विशेषताएं थी कांस्य युग के, उस पर चर्चा करना है और इन सभ्यताओं का पतन कैसे हुआ इसके बारे में बताना है। देखो मैंने आपको ना अभी दो दिन तीन दिन पहले MHI-01 की एक वीडियो डाली थी कि इसके अंदर में कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से चैप्टर को पढ़ना है, इसकी तरह से रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो डाली थी जिसके अंदर में मैंने बताया था कि अगर कभी भी कांस्य युग से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो आपको यहाँ पे चार युग के बारे में बताना है। कौन कौन से? तो आपका मिस्र सभ्यता आ गया, जो मिस्र की सभ्यता थी, मिस्र का युग हो गया वो बताओगे, ठीक है, मिस्र हो गया, मेसोपोटामिया हो गया, हड़प्पा हो गया और चीन की सांग सभ्यता के बारे में बताना होता है। तो टोटल यहाँ पे चार आ जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले मिस्र आ गया आपका, मिस्र आ गया, उसके बाद में आ गया हड़प्पा आ गया, मेसोपोटामिया हो गया और उसके बाद चीन हो गया। तो इस तरह से चार आपको बताने होते हैं और इन्हीं के बेसिस पे इसको कांस्य युग के तौर पे डिनोट किया जाता है। तो कभी भी अगर कांस्य युग आ गया ना तो आप इन चारों को बताओगे।
तो मिस्र की सभ्यता नील नदी के किनारे बसी हुई थी। मेसोपोटामिया अपने लेखन कला के लिए प्रसिद्ध थी, किलाकार विधि से लिखा जाता था, ठीक है। और अगर आप हड़प्पा की बात करो तो अपने नगरीकरण के लिए प्रसिद्ध था। चीन की बात करोगे तो वहाँ पे जो उनकी धार्मिक धरोहर थी, जो पौराणिक परंपराएँ थी, उनको लेकर वो जाना जाता था। तो अलग अलग तरीके से कैसे विकसित हुआ, इनकी क्या विशेषताएं थी, ये मैंने अभी कुछ पीछे एक वीडियो बनाया था, उसके अंदर मैं डिटेल से मैंने बता रखा है, तो वहाँ से देखोगे या आपने देखा होगा तो वहाँ से आपने इसको सॉल्व किया होगा। अब पतन कैसे हुआ, तो नॉर्मली अगर देखोगे ना हड़प्पा का पतन का अगर क्वेश्चन बनकर आता है तो मैंने आपको ये बताया था कि कुछ जो पुरानी सभ्यताओं के बारे में कभी भी क्वेश्चन बनकर आता है ना, तो सिमिलर पैटर्न है, सिमिलर पैटर्न है पतन होने के। ऐसा नहीं कि अलग अलग तरीके से पतन हुआ कि किसी परमाणु बम गिरा दिया किसी पे, ऐसा नहीं। देखो अगर कोई भी पुरानी सभ्यता का पतन हुआ है तो सबसे पहला संकेत ये जाता है कि क्या पता कोई प्राकृतिक आपदा गई हो, भूकंप, बाढ़, सुनामी, ऐसी कुछ प्राकृतिक आपदा गई जिसके कारण से पतन हो गया हो। साथ ही साथ कुछ ऐसा भी हो सकता है कि मान लो कोई विदेशी आक्रमण कर दिया हो किसी ने, कोई महामारी फैल गई हो देश के अंदर में, क्या पता लोग विस्थापित हो गए हों किसी कारण से, या साम्राज्य के अंदर में कुछ ऐसा परिवर्तन हो गया हो, महामंदी का दौर शुरू हो गया हो जिसके बाद विस्थापित हुए होंगे, ठीक है। महामंदी का दौर एक एग्जाम्पल यहाँ पे आप ये भी ऐड कर सकते हो, जैसे आ, कोरोना वायरस का टाइम था तो दिल्ली एक तरह से कोरोना वायरस के दौरान में पूरी खाली हो गई थी। रीज़न क्या था खाली होने का, तो भैया दिल्ली के अंदर में लोग ही नहीं थे, क्योंकि जितने भी लेबर वर्क थे ना वो सारे यूपी, बिहार और बाकी जगह से जो आ रखे थे वो अपने अपने घर चले गए, तो दिल्ली पूरी तरह से खाली हो चुकी थी। क्या पता इसी तरह का कुछ विस्थापन हुआ हो उस टाइम पर वहाँ पे, तो ये भी एक रीज़न हो सकता है पतन होने का। और ये सिर्फ हड़प्पा के केस में नहीं है, बाकी केसेस के अंदर में भी सिमिलर देख सकते हो। बाकी मैंने इसको डिटेल में करवा रखा है The E Nub के ऊपर में, तो वहाँ पे जाकर भी इस वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे अगर आप ना जितने भी मैंने अभी तक स्टूडेंट से बात किया है और पेपर देने के बाद में, ठीक है, तो ज़्यादातर स्टूडेंट्स का यही था कि सर मैंने पढ़ा है The E Nub के ऊपर में से, ये वीडियोस पहले से ही करवा रखी थी। तो मैं सिंपल सा क्लियर एक मैसेज देता हूँ आप सभी स्टूडेंट्स को। देखो The E Nub ने बहुत सारी वीडियोस डाल रखी है MA History के रिगार्डिंग में, ऑलमोस्ट 500 से ज़्यादा वीडियोस हैं। अगर आप यूट्यूब पे किसी भी चैनल को देखोगे ना, कोई भी जो पढ़ा रहा है उनसे कहीं ज़्यादा वीडियोस हमने डाल रखी हैं, अलग तरीके से डाल रखी हैं। एक्सपीरियंस जो हमारा है ना शेयर करने, जो एक्सपीरियंस है मतलब किस तरह से पेपर होता है, क्योंकि हम खुद MA History के स्टूडेंट रह चुके हैं, पढ़ा रहे हैं और बहुत सारे स्टूडेंट से मिलना जुलना होता है, तो उस एक्सपीरियंस को हम उसके बेसिस पे हम यहाँ पे बनाते हैं। तो बहुत यूजफुल वीडियोज़ हैं, आप ज़रूर देखें। आगे का जो भी एग्जाम है, MHI-02 का हो, 4 का हो, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर, कुछ भी एग्जाम है ना एम ए का, आप उसको ज़रूर देखें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, जिससे आपको बहुत अच्छे नंबर बन सके, आपके अच्छे परसेंटेज बन सके और आप आगे की तैयारी कर सको। चलो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, जहाँ पे हम बात करते हैं प्राचीन यूनान एवं रोमन साम्राज्य में दासत्व, ठीक है, और दासों की भूमिका का तुलनात्मक विवरण कीजिए। देखो ये वाला क्वेश्चन भी मैंने आपको लेसन के अंदर में करवा रखा है, आपके क्वेश्चन पेपर के अंदर में करवा रखा है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के अंदर में करवा रखा है, इंपॉर्टेंट टॉपिक के अंदर में करवा रखा है, और मॉर्निंग के वाले वीडियो के अंदर में मैंने बताया था कि दासों का टॉपिक आता ही आता है।
रोमन और यूनान से। देखो रोमन और यूनान के अंदर में दासों को ट्रेड किया जाता था, व्यापार किया जाता था। दास व्यापार बहुत कॉमन था। अगर आप यूनान की देखोगे दासों के बारे में, तो यूनान के अंदर में क्या था कि दासों के ऊपर में अधिपत समझा जाता था कि उसको खरीदा और बेचा जा सकता था। अगर दास का जो पुत्र हुआ ना, वो भी दास के समान ही माना जाता, ठीक है। यहाँ पे दासों को लीगली ट्रेड किया जा सकता था, खरीदा बेचा जा सकता था। रोम के अंदर में भी सेम ट्रेड किया जा सकता था। दासों से उत्पादन के लिए कार्य किया जाता था, कृषि कार्य, उत्पादन के कार्य, ठीक है, उसके लिए कार्य लिया जाता था। साथ ही साथ जो महिलाएं दासी होती थी वो घर का कार्य भी करवाया जाता था उनसे, एज अ मैड के तौर पे भी रखा जाता था। आपने बहुत सारी मूवी उसके अंदर में देखा होगा जहाँ पे दासों के ऊपर में बहुत सारी मूवीज बन रखी है। ब्लैक जो दास हुआ करते थे, ठीक है, हॉलीवुड में बना रखे हैं। अगर आप उन मूवी को देखोगे ना तो जो इस बुक के अंदर में पढ़ रहे हो ना, उसकी इमेज आपको क्लियर होती चली जाएगी कि किस तरह का दासों के साथ में व्यवहार होता था, वो आपको समझ में, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे यूनान और रोमन के अंदर में कंपैरिजन करना है, किस तरह से था, कैसे था, उसको आप यहाँ पे बताओ दासों को लेकर, ठीक है। अगले क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर फोर, जहाँ पे पूछा जा रहा है ईसाई धर्म के प्रसार पर प्रकाश डालिए, इसके प्रति रोमन साम्राज्य का क्या दृष्टिकोण रहा। देखो अगर आप बात करोगे ना ईसाई धर्म को लेकर रोमन साम्राज्य का क्या दृष्टिकोण रहा, तो यहाँ पे जो ईसाई धर्म का फैलाव हुआ ना, तो हेनरी पिनेर जैसे जो इतिहासकार थे, जॉर्ज डूबी जैसे जो इतिहासकार थे और मार्क ब्लॉक जैसे जो इतिहासकार थे, उनका अलग अलग अवधारणा रहा इसको लेकर के किस तरह से ये जो पूरा ईसाई धर्म मतलब ये, अच्छा सॉरी मैं क्वेश्चन थोड़ा गलत लेके चला गया था, आपका सामंतवाद का क्वेश्चन मैं एक्सप्लेन करने लग गया था क्योंकि नेक्स्ट सामंतवाद का ही क्वेश्चन है आपका। यहाँ पे मैं वापस एक बार बोलता हूँ, ईसाई धर्म के प्रसार को लेकर प्रकाश डालिए, रोमन साम्राज्य का क्या दृष्टिकोण रहा, देखते हैं इसको दोबारा से। देखो अगर आप ईसाई धर्म के बारे में बात कर रहे हो ना, ईसाई धर्म के बारे में कि किस तरीके से फैलाव हुआ, तो ईसाई धर्म ऐसा नहीं था कि कोई चाहता था कि ईसाई धर्म फैले। अगर वहाँ के राजाओं को आप देखोगे ना, रोमन साम्राज्य के राजाओं को, तो कभी भी ईसाई धर्म के पक्ष में नहीं थे, क्योंकि इनकी जो आइडियोलॉजी थी ना, कहीं ना कहीं लोगों को बहुत ज़्यादा इंप्रेस कर रही थी, लोगों के लिए बहुत ज़्यादा लुभावक थी, ठीक है, जन कल्याण के बेसिस पे इनकी आइडियोलॉजी बनी हुई थी, ये मानना था उनके शासकों का। और वो ये मान के चलते थे कि इनकी जो आइडियोलॉजी है ना, हमारी सत्ता के लिए नुकसानदेह है, ठीक है, अगर इनकी आइडियोलॉजी लोगों के बीच में ज़्यादा फैल गई तो हमारा तख्ता पलट हो सकता है, हमारा शासन का अंत हो सकता है, ये माना जाने लगा। जिसके कारण से जो शासक थे उन्होंने लीगल कर दिया ईसाई धर्म को, उन्होंने मानने लगा और वहाँ पे राजधर्म के तौर पे ईसाई धर्म को माना जाता, ठीक है। जिसके बाद जो रोमन साम्राज्य का जो दृष्टिकोण बना ना, ईसाई धर्म को राजधर्म के तौर पे अपनाया, पूरे देश के अंदर में ईसाई धर्म को लागू कर दिया गया, ये चीज़ें यहाँ पे चलती हैं। इसका मेन रीजन अगर देखोगे ना, ईसाई धर्म को अपनाने का एक डर है, एक भय है, ठीक है, कोई शौक से नहीं अपनाया उन्होंने, एक भय से अपनाया, क्योंकि उनको ये डर था कि ईसाई धर्म कहीं ज़्यादा हमसे ज़्यादा पावरफुल ना हो जाए, ठीक है। और समय समय पे ना उसके ऊपर में पाबंदी भी लगाई जाने लगी ईसाई धर्म के ऊपर में, और दोनों एक दूसरे के बीच में टकराव दिखेगा आपको। शासक जो आपका वहाँ का राजा है ना, ठीक है, शासक और शासक और मतलब जो वहाँ का ईसाई धर्म पादरी जो पूरा समूह है, धार्मिक समूह है, उन दोनों के बीच में आपको टकराव जैसी स्थिति देखने के लिए मिलेगी, जिसके कारण से आपस में संघर्ष जैसी स्थिति चलती है। और रीजन सिर्फ है सोर्स ऑफ पावर। देखिए किसके पास ज़्यादा पावर है, कौन पावर को लीड कर रहा है, इसको लेकर यहाँ पे मतभेद चलता है। जिसके बाद जब ईसाई धर्म का पावर बढ़ने लगता है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज करता है, तो उसके बाद जो शासक होते हैं ना, और डर के मारे, भय के मारे ईसाई धर्म को अपनाते हैं और देश के अंदर में लागू कर देते हैं, उसको राष्ट्रीय धर्म के तौर पे माना जाता है। और ये पूरा यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हो। नॉर्मली टिप्पणी बेस वाले क्वेश्चन है, ईजी बता सकते हो। एग्जैक्ट सभ्यता क्या है, खानाबदोश साम्राज्य क्या है, फारसी साम्राज्य क्या है, पशुपालन क्या होता है। बहुत ही ईजी टिप्पणी दे रखा है, अगर आप प्रॉपर तरीके से लिखोगे ना, सारे टॉपिक बताया हुआ है, सारे चैप्टर करवाए हुए हैं, तो बहुत ही ईजिली तरीके से आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिसको मैं अभी ऊपर बताने लग गया था, यूरोप में सामंतवाद के पतन के विभिन्न सिद्धांतों की चर्चा कीजिए। देखो, आपने अगर यूरोप में सामंतवाद को देखोगे, उसका पतन हुआ कैसे, अगर आप इसको पढ़ो कि यूरोप में सामंतवाद के पतन का रीज़न क्या है, तो यहाँ पे सामंतवाद का पतन का रीज़न ना यूरोप के अंदर में माना जाता है कि आ, किस तरीके से जो मतलब शहरीकरण का विकास हुआ, शहरीकरण को एक इम्पॉर्टेंट यहाँ पे लेके चला गया कि शहरीकरण के विकास के कारण से सामंतवाद का पतन हुआ। शहरीकरण का जैसे जैसे विकास हो रहा था ना, जिस तरीके से शहरीकरण का फैलाव हो रहा था, बढ़ता जा रहा था, उसके बाद यहाँ पे सामंतवाद का पतन की ओर बढ़ता जा रहा था। सामंतवाद को लेकर मार्क ब्लॉक हो गए, हेनरी पिनेर हो गए, जॉर्ज डूबी हो गए, ऐसे इतिहासकारों ने वहाँ पे अपनी टिप्पणी दी है, उन्होंने अपने सिद्धांत रखे हैं कि सामंतवाद का पतन क्यों हुआ। अब देखो सामंतवाद का आइडियोलॉजी क्या था। सामंतवाद मतलब फ्यूडलिज्म, जहाँ पे एक भूमि का टुकड़े पर अधिकार दिया जाता है लोगों को, ठीक है, किसी भी व्यक्ति को अधिकार दिया गया कि वो अपने आर्थिक तौर पर उसको अपने हिसाब से चला सकता है, अपने हिसाब से रेगुलेट कर सकता है, आर्थिक नीतियां अपने उस क्षेत्र के लिए बना सकता है, सैनिक रख सकता है। तो कुछ इस तरह के अधिकार दिए गए थे सामंतवाद के अंदर। और जैसे जैसे शहरीकरण हुआ ना, तो वहाँ पे पलायन शुरू हुआ, अलग अलग तरीके से क्रांति लोगों के बीच में शुरू हुई, और वहाँ से एक मेजर रीजन माना जाता है शहरीकरण को सामंतवाद के पतन का। ठीक है, समझ में आता है। तो वहाँ पे जो जॉर्ज डुबी, मार्क, जो हेनरी पिनेर हो गए और मार्क ब्लॉक हो गए, तो इनके जो आइडियोलॉजी थी उसको एक्सप्लेन कर सकते हो कि किस तरह से सामंतवाद का यहाँ पे पतन हुआ। अगर क्वेश्चन यहाँ पे घूमकर आ जाए ना कि आरंभ कैसे हुआ, ठीक है, सामंतवाद का शुरुआत या आरंभ का रीजन देखोगे तो वहाँ पे सेम चीज़ आप बताओगे कि George Duby, Marc Bloch, Henri Pinel की क्या अवधारणा रही है, किस हिसाब से उनका मानना था। तो यहाँ पे हेनरी पिनेर जो थे वो मानते थे कि ईसाई जो यहाँ पे इस्लाम जो था ना, अरब से जब यूरोप के अंदर में एंटर कर रहा था ना, तो उस दौरान में यहाँ पे सामंतवाद का उदय और सामंतवाद का विस्तार हमें देखने के लिए मिल जाता है। इस तरह की चीज़ें भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, तो आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। ठीक है, समझ में आता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, जहां पे हम बात करते हैं मध्ययुगीन काल में यूरोप में जनसांख्यिकी में परिवर्तन की व्याख्या की।
अब देखो यूरोप के अंदर में किस तरीके से जनसंख्या के अंदर में परिवर्तन हो रहा था मध्ययुगीन टाइम पीरियड के अंदर में, अगर आप इसको देखोगे, ठीक है, तो यूरोप के अंदर में जैसे जैसे अब जनसंख्या परिवर्तन ऐसे नहीं होता। जनसंख्या परिवर्तन मतलब दो तरीके से होता है, या फिर जनसंख्या मान लो सौ लोग रहते हैं एक जगह पे, सौ लोग रहते हैं और अचानक से आप ना साल भर बाद आए तो अब यहाँ पे डेढ़ सौ लोग हो गए, तो ये जनसंख्या बढ़ गया। अब यहाँ पे ही सौ लोग रहते हैं, अब साल भर बाद आए तो यहाँ पे सिर्फ सत्तर लोग रह गए, तीस लोग घट गए, तो यहाँ पे तीस लोग घटे का मतलब क्या, मर गए, और यहाँ पे पचास लोग बढ़े तो मतलब पैदा हुए या फिर कुछ और, ठीक है, ये चीज़ें रह सकती हैं। तो जनसंख्या के अंदर में परिवर्तन किस तरह से होता है पहले उसको समझो। तो जनसंख्या में परिवर्तन होने का सबसे बड़ा एक रीज़न क्या रहता है, मेजर रीज़न देखो को उत्पादन को माना जाता है, ठीक है। अगर उत्पादन आपका अच्छा हो रहा है, बहुत बड़े मात्रा में हो रहा है, तो सस्ते में चीज़ें उपलब्ध होंगी, अनाज उपलब्ध होगा, लोग खा पाएंगे। और मरने वाले लोगों के अंदर में ना एक ऐसी आबादी होती है जो भूख से मरती है, तो उत्पादन अगर अच्छा है तो उसका पेट भरेगा, अच्छे से खाएगा और भूख से नहीं मरेगा, ठीक है। और उत्पादन कैसे अच्छा होगा, तो तकनीक में अगर जब तक परिवर्तन नहीं होगा ना, अगर तकनीक में परिवर्तन, अच्छी तकनीक है आपके पास, अच्छी टेक्नोलॉजी है, तो आप अच्छा उत्पादन कर पाओगे, ज़्यादा उत्पादन कर पाओगे। तो तकनीक में परिवर्तन भी एक मेजर रीजन माना जाता है उत्पादन को इंक्रीज करने के लिए, ठीक है, समझ में आता है। साथ ही साथ अगर मान लो आपके पास स्वास्थ्य अच्छा दे रहे हो आप, अगर अच्छा हेल्थ दे रहे हो तो भी लोग ज़्यादा जीवन जिएंगे। आपके पास अच्छा हेल्थ नहीं है, हेल्थ हेल्थ सिस्टम नहीं है, तो क्या होगा, लोग मरा, बीमार पड़ा, मर गया, ठीक है, मर गया तो घटेगा ही ना, और बच्चे पैदा हुए वो आप जीवित नहीं रह पा रहे हैं क्योंकि हेल्थ सिस्टम अच्छा नहीं है, तो वो रीज़न भी यहाँ पे इंक्लूड हो जाता है, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे अगर आप चौथा देखोगे तो ऐसे करके तो बहुत सारी रीजन है, मैं नॉर्मली मैं बताऊँ तो औद्योगिकरण की क्रांति हुई, शुरू हुई, ज्ञान का जो विस्तार हुआ, ठीक है। अगर मानो नॉलेज ही नहीं लोगों के, क्या चीज़ें करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, किस तरीके से रखना चाहिए, तो अगर ज्ञान नहीं है, नॉलेज के पास, लोगों के पास नॉलेज नहीं है, तो भी यहाँ पे जनसंख्या के अंदर में परिवर्तन देखा जाता है। और मध्ययुगीन टाइम के अंदर में यूरोप के अंदर में ना यहाँ पे तकनीकी विकास का दौर चल रहा था, औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हो चुकी थी, यहाँ पे वैज्ञानिक तौर पर विकास हो रहा था, तो अलग अलग क्षेत्रों के अंदर में जो परिवर्तन देखा गया ना, उसके कारण से यहाँ पे जनसंख्या परिवर्तन ओवरऑल देखा जाता है। शहरीकरण का विकास था। अब देखो उत्पादन अच्छा है आपके पास, तकनीक अच्छी है, तो आप चीज़ों को और बढ़ाओगे। उत्पादन अगर आपका अच्छा हो रहा है तो आपके पास पैसा भी आ रहा है, पैसा अच्छा हो रहा है तो आप शहर में जाकर रहना पसंद करोगे, शहर में जाकर रहना पसंद कर रहे हो तो आप अच्छी गाड़ियाँ खरीदोगे, अच्छे घर खरीदोगे, तो शहर का विकास हुआ। और पैसा एक्सपेंड कर रहे हो तो दूसरे के पास भी पैसा जा रहा है। तो इस तरीके से ना एक पूरा इकोसिस्टम होता है जिसमें पूरा एक समाज विकसित होता है। तो इस तरीके से जनसंख्या परिवर्तन को हम इंक्लूड करते हैं, ठीक है। I hope so you are getting my points. आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर एट, जहां पे हम बात करते हैं मध्यकालीन यूरोप में व्यापार के स्वरूप का विश्लेषण कीजिए। हिंद महासागर में पुर्तगाली अपने व्यापार का विस्तार करने में कैसे। अब देखो सबसे पहले अगर मध्यकाल में यूरोप के व्यापार का अगर विश्लेषण किया जाए ना, तो भारत जो मिडाइवल टाइम पीरियड के अंदर में देखोगे तो भारत की एक मजबूत स्थिति देखने के लिए मिलती है व्यापार के अंदर में, ठीक है। अगर आज 2023 से भी कंपेयर करोगे ना तो भी भारत उस समय पे इतनी बड़ी स्थिति में था कि वो अलग अलग क्षेत्रों के अंदर में अलग अलग चीज़ें भारत बेचा करता था, खरीदा करता था।
मसालों के लिए, रेशम के लिए भारत जाना जाता था, ठीक है। भारत के अंदर में से मसाले भी जाते थे, रेशम जाता था और काफ़ी सारे खनिज पदार्थ भी भारत से बाहर जाया करते थे और आज भी जाता है, बट आज एक अलग डोमिनेट है भारत का और उस समय अलग था। तो ये चीज़ आपको देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही साथ अगर आप हिंद महासागर के अंदर में देखोगे तो हिंद महासागर में पुर्तगालियों का आना एक तरह से ये था ना कि वो अपना अधिपत्य कायम करना चाहते थे, अपना वर्चस्व कायम करना चाहते थे हिंद महासागर में। क्योंकि इससे पहले पहले ना अगर देखोगे पुर्तगालियों से पहले चीन थे, बाकी जो दूसरे देश के लोग थे वो भी भारत के अंदर में एक तरह से वर्चस्व कायम रखते थे। सबसे ज़्यादा डोमिनेटिंग अगर देखोगे तो चीन का यहाँ पे देखने के लिए मिलता था। तो उसको पीछे करने के लिए यहाँ पे पुर्तगाली आते हैं, वहाँ से युद्ध कई तरह के होते चीज़ें होती हैं और वहाँ से परिवर्तन होता है, पुर्तगालियों का एंट्री होता है भारत के अंदर में, जो भारत के बंदरगाहों के ऊपर उतरते हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे वास्को डी गामा जो चौदह सौ अंठानवे के अंदर में आए थे, 1498 के अंदर में आए और वहाँ से चीज़ों में बदलाव होता है भारत के अंदर में, जो मसालों को लेकर बाकी चीज़ों को लेकर यहाँ पे बदलाव देखने के लिए मिल जाता है। तो इस तरह से आप इसका आंसर दे सकते हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, जहाँ पे हम बात करते हैं उस राजनीतिक परिवर्तन की प्रक्रिया का लेखा जोखा प्रस्तुत कीजिए जिसने मध्ययुगीन विश्व में बदलाव किया। देखो सेम क्वेश्चन जो पीछे यहाँ पे था ना जनसंख्या परिवर्तन वाला, सेम पैटर्न पे ये क्वेश्चन पूछा गया है, राजनीतिक परिवर्तन की लेखा जोखा। अब किस तरीके से मध्ययुगीन समाज के अंदर में राजनीतिक परिवर्तन हुआ। अब देखो एक तरह का ऐसा दौर शुरू हो चुका था जहां पे लोग शहर की ओर बढ़ रहे थे, ठीक है, तकनीकी तौर पे विकसित हो रहे थे, धीरे धीरे उनके पास ज्ञान पद्धति विज्ञान का विकास दर तेजी से हो रहा था और इन सब चीज़ों के कारण से वहाँ पे आसपास का जो सोसाइटी था, राजनीतिक तौर पे देखो, सांस्कृतिक तौर पे देखो, उसके अंदर में भी हमें परिवर्तन देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। तो किस तरीके से परिवर्तन हुआ मध्ययुगीन विश्व के अंदर में, क्या बदलाव हुआ वो आप बताओगे। लोगों के पास अब ये अधिकारों को लेकर लड़ाई शुरू हो चुकी थी कि भैया मुझे ये राइट चाहिए, मैं ये मैं ये चीज़ मांगता हूँ, ये चीज़ मुझे चाहिए, तो उस चीज़ को लेकर यहाँ पे बोला जा रहा था। यहाँ पे अधिकारों का दौर शुरू हो चुका था, अधिकारों की मांग शुरू हो चुकी थी और यही परिवर्तन मुख्य तौर पे हमें मध्ययुगीन समाज के अंदर में देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। समझ में आता है, इजी क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर टेन टिप्पणी बेस वाला क्वेश्चन है, ढाई सौ वर्ड के अंदर में लिखना होता है, वर्ड लिमिट हमेशा फॉलो करना। दस नंबर का क्वेश्चन होता है, दो टॉपिक करने होते हैं। मध्ययुगीन मध्यकालीन युग में वैज्ञानिक प्रगति किस प्रकार से हुई, बहुत ईजी टॉपिक है। मध्ययुगीन में शहरों की मुख्य विशेषता क्या थी वो बता सकते हो। बंजारों एवं उनके व्यापारिक गतिविधियां किस प्रकार से रही, आपने आसपास में देखा होगा हरियाणा राजस्थान से कई सारे बंजारे आते हैं, लोहार आते हैं जो लोहे का काम करते हैं और भी अलग अलग तरह के कार्य करते हैं। ज़्यादातर आपको राजस्थान मध्य प्रदेश से बंजारे लोग देखने के लिए मिलेंगे, तो उनके बारे में किस तरह की व्यापारिक गतिविधियां वो बता सकते हो। और मध्यकालीन यूरोप में वस्त्र उत्पादन किस प्रकार का था, इंपॉर्टेंट भैया वस्त्र उत्पादन को लेकर ये आप यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हो। तो ये पूरा आज का आपका क्वेश्चन पेपर था। आई होप सो अगर आपने The E Nub को फॉलो किया होगा, The E Nub में से वीडियो देख कर गए होगे तो आपका एग्जाम अच्छा गया होगा।
और जो भी गया एग्जाम उसको भूल जाओ, अच्छे से आप देखो, आगे के लिए तैयारी करो। जो हो चुका है, जो बीत चुकी है वो बात बीत चुकी है, खत्म हो गया। जो रात गई वो बात गई, उसको ख़त्म करते हैं, आगे की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट एग्जाम आपका MHI-02 का है, तो मैं रिक्वेस्ट यही करूँगा सभी स्टूडेंट से कि आप MHI-02 के लिए आप The E Nub को फॉलो कीजिए, जहाँ से आपको अनलिमिटेड वीडियोस मिल जाएंगी। ठीक है, लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस देखिए, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा। साथ ही साथ important question, important topics, important जो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है वो, इंपॉर्टेंट लेसन्स, सबकी वीडियोस मैंने ऑलरेडी डाल रखी हैं, तो उनको जाकर देखें, आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर में। अगर आपके पास कोई डाउट, क्वेश्चन, कंफ्यूजन हो तो आप यहाँ पे अपना क्वेश्चन रेज कर सकते हो। Take care, all the best, bye bye.